अज हम शूटिंग स्टार से एक विश मांगेंगे तो बच्चों क्या आप सब जानते हैं आज रात हम देखने वाले हैं स्टार शार इसका मतलब पनीर और दही मिलेगा लेकिन मुझे तो मीठा और खट्टा पसंद है वो कोई डेरी प्रड़क्त नहीं है वो स्टार शार है आज रात हमें बहुत से शूटिंग स्टार दिखाई देंगे क्या ये सच है कि शूटिंग स्टार को देखकर विश मांगने से वो पूरी होती है हाँ मैंने सुना तो है पर ये बहुत मुश्किल है क्योंकि हमें शूटिंग स्टार देखते ही अपनी विश को तीन बार रिपीट करना होता है जो आसान नहीं है तो बच्चों तुम अपनी विश मांगने की कोशिश करोगे अच्छा बताओ तुम लोग क्या-क्या विश मांगोंगे पहले से सोच कर रखेंगे तो असानी हो जाएगी सही कहा मैं तो एक्शन कामीन से मिलने की विश मांगूंगा मुझे मोईपी की स्टिकर्स चाहिए मैं भी यही मांगूंगा मैं तो मता करा था मैं तो बस इंग्लिश लेवल फॉर में पास होने की विश मांगूंगा मैं अपनी विश में एक अच्छा सा पत्थन मांगूंगा और मैं मांगूंगा मांगूंगा मैं मांगूंगा मैं मांगूंगा लेकिन मैं क्या मांगूंगा मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या मांगूँगा तुम विश मांगना कि तुम्हें पता चल जाए कि तुम क्या विश मांगना चाहते हूँ शूटिंग स्टार दिखने पर हमें अपनी विश को तीन बार मांगना होगा तो इसले हमें बहुत जल्दी जल्दी बोलना होगा मुझे एक्शन कामीन से मिलना है मुझे एक्शन कामीन से मिलना है मुझे एक्शन कामीन से मैं भी कोशेच करता हूँ मुझे इंग्लिश रेवल फॉर्ब में पास्स ओना है, मुझे रेएए अच्छा पत्थर चाहिए, मुझे एक अच्छा पत्थर चाहिए ऐसे लिए रहे तो सुबह हो जाएगी इस तरह तो तुम विश मांगी नहीं पाऊँगे ठीक है, मैं अपनी वेश छोटी कर देता हूँ पथर, पथर, पथर एक्शन का मीन से मिल ले है, एक्शन का मीन से मिल ले है इंग्लिश डैवल पोर में पास होना है, इंग्लिश डैवल पोर में पास होना है मुझे पिखिश्टिकर्स चाहिए, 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 मुझे क्या पिखिश्टिकर्स चाहिए, मुझे क्य अरे ये तुम क्या कर रहे हो शिंचैन मैं शूटिंग स्टार देखना चाहता हूँ हाँ हाँ सही का मैंने भी इसके बारे में टीवी पर देखा है मगर बेटा गार्डन में अपना बिस्तर मत बिछाओ प्लीज मॉम बिछानी दो ना मैं गार्डन में अराम से लेटकर शूटिंग स्टार से अपनी विश मागना चाहता हूँ अरे हाँ पहले मैं भी अक्सा रात में आसमान देखती थी बहुत ही अच्छा लगता था क्या अपनी शूटिंग स्टार से कभी कोई विश मागी थी हाँ मागी थी मैं क्लास में अच्छे माग से पास हो जाओ और हाँ इस बार मुझे मेरे बर्दे पर बहुत अच्छे अच्छे गिप्स मिले समझके लेकिन मुझे नहीं लगता कि आपकी कोई विश पूरी हुई होगी चुप रहो मैं तीम बार बोल नहीं पाई समझे ठीक है तो देखना शिंचेन आज मैं लख्की ड्रॉ के लिए विश मागूगी अरे वा ये तो कमाल हो गया मगर तुम गार्डन में विस्तर नहीं लगाओगे ये जगा शूटिंग स्टार देखने के लिए सही है तो हम उसे यहीं से देखेंगे क्यों शिंचेन यहां से देखना ठीक रहेगा ना इतनी उचा ऐसे आपके विश ज़रूर पूरी होगी बेकार की बाते बंद करो रात को बहुत ठंड हो जाती तो इस स्लीपिंग बैग ठीक रहेगा पर तुम लोग क्या करोगे तुम्हारे लिए तो स्लीपिंग बैग है ही नहीं हम इससे काम चला लेंगे मुझे पता था शिंचेन तुम ऐसा ही कुछ कहोगे तो ठीक है अब खाने पीने के लिए कुछ गर्मा गरम बनाते हैं यो शिंचेन है हाँ बिलकल अब रात में जागना है तो दिन में सो लेते हैं हाँ हाँ तो रात को जागने के लिए सो जाओ ठीक है ये नीन की नहीं आ रही है मा मुझे नीन नहीं आ रही है अरे ये तो बहुत जल्दी सो गए हेलो बोली है मैं भी सोना जाता था ता कि राग को जाक का शुटिंग स्टार देख सकूं लेकिन मुझे नीम नहीं आ रही तुम क्या कर रहे हो कुजामा मैं सो रहा था और तुमने मुझे जगा दिया मैं शिंचन बो रहा हूँ कुजामा तुम सो रहे थे क्या हाँ शिंचन कुजामा एक बात बताओ शुटिंग स्टार हमसे मिलने कब आएंगे रात बे क्योंकि हम अंधेरे में इस शुटिंग सास को देख सकते हैं मैं घर आ गया अरे कहा हो अरे यहां क्या कर रहे हो तुम लोग तुम्हें ठंड लग जाएगी दैड में आ गया तुम नहीं मैं आ आ हूँ आपका स्वागत है है हैरी हम लोग शुटिंग स्टार्स देख रहे हैं तुम लोग तो सो रहे थे शुटिंग स्टार ठीक है मैं एक विश मांगना चाहता हूँ दिखाई दो शुटिंग स्टार जल्दी दिखाई दो न ऐशन कामीन से ये तो बहुत जल्दी में है मैं जल्दी विश मांगूँगा और मैं भी आया जब हम इंतजार करते हैं वो नहीं गिरता सही खाँ मैं आशन कामी देख रहों में मिले अरे तुम लोगों को तो ये भी नहीं पता के विश मांगी कैसे जाती है अच्छा आप बताईए विश कैसे मांगनी चाहिए चलिए डैड मांग के दिखाईए ठीक है मुझे अपनी कमनी का डारेक्टर बनना मांगली आप डैडेक्टर बनने की विश मांग रहे है आपको तो कोई बड़ी पुजिशन की विश मांगनी चाहिए क्यों हैरी मैंने सुना है शूटिंग स्टार हर विश्पूरी करते है पता है मुझे अक्शन कामी से मिलना है मुझे अपनी कमनी का प्रेजड़न अरे नहीं अच्छा बताओ कल तुमने कोई विश मांगी नहीं और मैं भी कुछ नहीं मांग पाया शूटिंग स्टार्स बहुत जल्दी में थे तभी के पास मांगने के लिए विश्थी पर ये लोग मांग नहीं पाये अच्छा है इतने कम टाइम में तीन बार बोलना बहुत ही मुश्किल काम है मुझे नहीं लगता कि कोई बोल भी पाया होगा